आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ masaledaar paneer की रेसिपी। ये paneer जो है वो मसालेदार होने के साथ साथ बहुत सॉफ्ट भी है, क्योंकि ऑब्वियसली हमने इसे घर पर बनाया है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है पायल और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फिर masaledaar paneer बनाना शुरू करते हैं। यहाँ हमने दूध ले लिया है, एक लीटर दूध है, फुल क्रीम दूध है। गैस को ऑन करेंगे और दूध को एक बार, सिर्फ एक बार इस तरीके से हम लोग चला लेंगे। फ्लेम जो है वो हाई पर रहेगा और दूध में उबाल आने देंगे, यानी कि दूध को हम सबसे पहले बॉईल करेंगे। जैसे ही दूध उबल जाएगा, बॉईल हो जाएगा, हम गैस को बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे। ज़्यादा नहीं, सिर्फ पाँच मिनट, यानी कि ये जो धुआं उठ रहा है, जो भाप उठ रही है ना, बस ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए, सिर्फ इतना ही ठंडा करना है। पाँच मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, एक चम्मच ऑरेगेनो, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आप कूट कर भी डाल सकते हैं काली मिर्ची, एक चम्मच पुदीने का पाउडर, सूखा हुआ पुदीना है उसको क्रश करके डाल दीजिए, थोड़ा सा नमक लगभग आधा चम्मच और थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो पुदीने के पाउडर की जगह पुदीने की पत्तियाँ भी डाल सकते हैं, उसका भी बहुत अच्छा स्वाद आएगा। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा paneer है वो फ्लेवरफुल होने के साथ-साथ बहुत colorful भी बनने वाला है। तो अच्छे से इसे मिक्स कीजिए और जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा हम इसमें डालेंगे विनेगर यानी कि सिरका। तो पूरा एक साथ नहीं, एक एक चम्मच डालेंगे और इसे हल्के हल्के हाथों से चलाएंगे। विनेगर की जगह आप चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं, उससे भी छेना जो है वो अच्छा बनेगा। तो हल्के हल्के हाथों से मिक्स करने के बाद दोबारा हम एक चम्मच डालेंगे विनेगर का और दोबारा हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। ऐसा हमें तब तक करना है जब तक दूध अच्छे से फट नहीं जाता। और जैसे ही दूध फटना चालू हो जाएगा हम सिरका डालना बंद कर देंगे। तो आप देख सकते हैं छेना जो है वो अलग हो चुका है और पानी एकदम इसका अलग हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बोल ले लेंगे, उसके ऊपर छलनी रखेंगे और उसके ऊपर कोई भी मसलिन क्लॉथ रख लीजिए, सूती का कपड़ा रख लीजिए। और इसके बाद जो छेना हमने तैयार किया है हम उसे छान लेंगे, यानी पानी को अलग कर देंगे और छेना को हम लोग अलग कर देंगे। ऐसा करने के बाद हम इसे इकट्ठा करेंगे, यानी कि ये जो मसलिन क्लॉथ है इसे एक साथ ऐसे इकट्ठा करेंगे और कोशिश करेंगे कि जितना पानी हम इसका निकाल सकते हैं वो हम लोग निकाल लें। तो अच्छे से इसे प्रेस करते रहेंगे और इसका जो पानी है ये वो निकालते रहेंगे। और ये जो बोल में आपको पानी दिख रहा है इसे आपको फेंकना नहीं है, इसका, इसमें आप, अ, चावल उबाल सकते हैं या इसका आटा लगा सकते हैं, बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है। तो ये पानी हमने अलग कर दिया है और जो छेना है अब इसे हम थोड़ा सा वॉश कर लेते हैं, क्योंकि हमने इसमें सिरका डाला है, तो सिरके का स्मेल नहीं आना चाहिए, उसका टेस्ट भी नहीं आना चाहिए। तो इसीलिए हम उसे ठंडे पानी से या नॉर्मल पानी से हम उसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। जैसे ही हम इसे वॉश कर लेंगे, हम दोबारा ऐसे इसे इकट्ठा करेंगे और जो भी एक्स्ट्रा पानी है उसे हम निकाल देंगे। कोशिश कीजिए जितना आप हाथ से निकाल सकते हैं पानी को निकाल दीजिए। और अब जो हमारा छेना है उसे हम रख देंगे ऐसे छलनी के ऊपर। इस छलनी के नीचे प्लेट या कोई बोल रख दीजिए ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो उस बोल में या प्लेट में निकलता रहे। अब इस छेना को यानी हमारे paneer को हम दे देंगे एक स्क्वायर शेप, क्योंकि paneer जो है वो हमें स्क्वायर शेप्स में ही चाहिए, तो इसीलिए हम इसको चम्मच से या हाथों से स्क्वायर शेप देने की कोशिश करेंगे। और जब हम कोशिश करते हैं तो कामयाब तो हम हो ही जाते हैं। तो बढ़िया सा इसका जो शेप है वो देखिए ये आ गया है। तो चम्मच से मैं इसे थोड़ा सा और इस तरीके से प्रेस कर देती हूँ, तो ये देखिए बढ़िया इवन हो गया ये हर तरफ से। तो अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे फोल्ड कर देंगे हल्के हल्के हाथों से, ऐसे दबाइए हल्के हल्के हाथों से और ऐसे फोल्ड कर दीजिए। इसी कपड़े में हम इसे इस, इस तरीके से लपेट देंगे। अगर आप masala paneer नहीं बनाना चाहते ना तो आप सिंपल paneer भी ऐसे ही बनाइए। और इसके ऊपर हम कोई भारी चीज़ रख कर 30 मिनट्स यानी 30 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 30 मिनट के बाद ये देखिए हमारा जो बढ़िया सा paneer है वो सेट हो गया है, बनकर एकदम बढ़िया से तैयार है। ये देखिए, वाह वाह वाह, देखकर ही मज़ा आ जाता है, नहीं? तो ये बढ़िया सा जो paneer है हमारा वो बनकर तैयार है। मैं आपको काट कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, काटने से आपको खुद को पता लग रहा होगा कि ये बहुत ही सॉफ्ट बना है। आप इसे सिंपली कुछ भी नहीं करना है, सिंपली हरे धनिए की चटनी के साथ आप इसे खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। चाहें तो इसे shallow fry करके यूं ही खा सकते हैं, चाहे तो सब्ज़ी बना सकते हैं, सैंडविच बना सकते हैं, पराठा बना सकते हैं, पकौड़े बना सकते हैं। ये देखिए क्या बढ़िया मस्त सॉफ्ट सॉफ्ट paneer बनकर तैयार हुआ है। तो कैसी लगी है आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद जो बेल आइकन आएगा उसे भी ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।